हिंदी के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है। आपने हाल ही के दिनों में गौर किया होगा कि Jet engine को लेकर के अलग अलग क्षेत्रों से बड़ी रिपोर्ट सामने आई, फिर चाहे वो सुखोई थर्टी एम के आई का A L thirty one engine हो, या फिर हमारे AMCA मार्क टू का इंजन डेवलपमेंट प्रोग्राम हो, या फिर General Electric F four one four engine program हो। और आज की इस अपडेट में हम दो बड़े इंजन प्रोग्राम्स के बारे में बात करेंगे, जो कि हमारे दो सबसे रिलायबल फाइटर एयरक्राफ्ट्स में इस्तेमाल किए जाएंगे। शुरुआत करते हैं सुखोई थर्टी एम के आई के A L thirty one F program से। आप सबको पता होगा कि हाल ही में रक्षा मंत्रालय के द्वारा छब्बीस हज़ार करोड़ रुपए की लागत में दो सौ से ज़्यादा जो इंजन है इनकी खरीद को मंजूरी दी गई है और बाकायदा हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट है ये फाइनलाइज भी हो चुका है। अब यहाँ पर जो इंडिजिनस कंटेंट है उसमें 54% से लेकर 63% के बीच में देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी बड़ी बात है। और इसमें बहुत सारे रशियन इंफीरियर जो पार्ट्स हैं उनको रिप्लेस किया जाएगा इंडिजिनस पार्ट से। अब यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि काम शुरू कब से होगा, तो आपको बता दें कि ये काम ऑलरेडी शुरू हो चुका है। जी हाँ, आपको बताते चलें कि हाल ही में रिपोर्ट सामने आई है जहां पर बताया जा रहा है कि भारत में ऑलरेडी इस टेक्नोलॉजी को विकसित करने के लिए जो कार्य है वो शुरू किया जा चुका है। और A L thirty one F P engine जो है, जो कि सुखोई थर्टी एम के आई में इस्तेमाल किए जाते हैं, इसमें बहुत सारे पार्ट्स मैन्युफैक्चर भी किए जा चुके हैं और कुछ का निर्माण चल रहा है। दरअसल इसके लिए एक हाइब्रिड टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर जो कि इन्हेंस्ड इंडियन मेड कंपोनेंट को फीचर करता है, उसको डेवलप, उसको इस्तेमाल किया जाएगा। हालांकि ये इनिशियली कावेरी इंजन प्रोग्राम के लिए विकसित किया गया था और ये 2025 तक देखने को मिलेगा। और इसमें बहुत सारे जो कंपोनेंट्स हैं वो रशियन जो काउंटर पार्ट है उनको रिप्लेस करेंगे, यानी रशियन कंपोनेंट्स को रिप्लेस करने के लिए बहुत सारे पार्ट्स को ऑलरेडी विकसित किया जा चुका है। अब इससे भारत का जो सेल्फ रिलायंस है इंडियन टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, ये लगातार बढ़ता रहेगा। ये इनिशिएटिव महत्वपूर्ण इसलिए भी बन जाता है क्योंकि A L thirty one F P में जो इंडिजिनस कंटेंट है इसको बढ़ाए जाने का भरसक प्रयास पिछले कुछ वर्षों से किया जा रहा है और इसमें जो हमारी प्राइवेट सेक्टर कंपनियां हैं इनकी भी सहभागिता काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि हमारी जो प्राइवेट सेक्टर कंपनियां हैं इन्होंने बहुत सारी क्रिटिकल टेक्नोलॉजीज़ को मास्टर कर लिया है, जैसे कि थर्मल बैरियर कोटिंग या फिर ब्लेड कूलिंग टेक्निक जो है, इनको मास्टर कर चुके हैं हमारे प्राइवेट सेक्टर कंपनीज और वो पूरा सहयोग करने के लिए तैयार हैं। और ये कंपनियां ऑलरेडी जो सिविलियन एरोस्पेस जाइंट हैं उनको इस प्रकार के कंपोनेंट को बड़ी संख्या में सप्लाई भी करती हैं और इन्होंने इस क्षेत्र में अपनी कैपेबिलिटी को साबित भी किया है। एक और सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट हमें देखने को मिला है वो ये है कि भारत में ही जो single crystal nickel based super alloy है ये विकसित किए जा चुके हैं और इन्हें डिफेंस मेटलर्जिकल रिसर्च लेबोरेटरी के द्वारा विकसित किया गया है। ये एडवांस मटेरियल इंजन की ड्यूरेबिलिटी को काफ़ी इन्हेंस करेंगे, इसके लाइफ स्पैन को इन्हेंस करेंगे और जो इंजन का टाइम बिटवीन ओवरहॉल है वो भी हमें बढ़ा हुआ देखने को मिलने वाला है। एक बार जब ये सारी चीज़ें वैलिडेट हो जाएंगे रिगरस ग्राउंड टेस्टिंग के बाद, तो इन्हें Upgraded A L thirty one F P engine में इस्तेमाल किया जाएगा और फिर सुखोई थर्टी एम के आई में ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलेंगी। आपको बताते चलें कि सुखोई थर्टी एम के आई एक या दो वर्ष नहीं बल्कि अभी 2050 से 2055 तक भारतीय वायुसेना की सर्विस में रह सकते हैं। तो ऐसे में जाहिर सी बात है कि हमें इंजन अपग्रेड करना ही पड़ेगा, क्योंकि रशिया से जब ये सारी बातें की गई तो रूस ने ऑलरेडी अपने हाथ खड़े कर लिए ये बोलते हुए कि अब वो A L thirty one F P engine को ज़्यादा रिफाइन नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि अगर भारत को ज़्यादा एडवांस इंजन की ज़रूरत है, ज़्यादा ही मॉडिफिकेशंस की ज़रूरत है, तो भारत को फिर ए एल फोर्टी वन को कंसिडर करना चाहिए, जो कि ऑलरेडी सू थर्टी फाइव और S U fifty seven Felon के इनिशियल वेरिएंट में हमें देखने को मिले थे। वो ज़्यादा रिलायबल है, ज़्यादा थ्रस्ट जनरेट करते हैं, उनके टेक्नोलॉजीज एडवांस है और वो फ्यूल एफिशिएंट भी है और भारत को वो काफ़ी बेनिफिशियल भी साबित होंगे भारत के लिए, क्योंकि वो सुखोई थर्टी एम के आई की कैपेबिलिटी को कई गुना कई गुना ज़्यादा बढ़ाने की क्षमता रखते हैं। लेकिन भारत ने ये कहते हुए उनके इस प्रस्ताव को नकार दिया कि हमारी ज़रूरतें A L thirty one F P से पूरी हो जाती हैं, हमने ऑलरेडी भारत में बहुत सारे क्रिटिकल पार्ट्स को विकसित कर लिया है और Gas Turbine Research Establishment और जो दूसरी संगत संस्थाएं हैं वो ऑलरेडी बहुत सारे फ्लॉज को दूर कर चुकी हैं। उन्होंने इस इंजन की fuel efficiency काफ़ी इंप्रूव करी है, इसके reliability को काफ़ी बढ़ा दिया है और कुछ जो फ्लॉज थे उनको आइडेंटिफाई किया जा चुका है और धीरे-धीरे भारत में ही उनको दूर कर लिया जाएगा। आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि रही बात सुखोई थर्टी एम के आई की, तो सुखोई थर्टी एम के आई भारतीय वायुसेना की बैकबोन है और एक एयरक्राफ्ट अपने 30 से 40 वर्ष की सर्विस लाइफ में तकरीबन 2 से 3 इंजन स्वैपिंग देखता है और इस दौरान जो पुराने इंजन है उनको रिप्लेस किया जाता है। अब भारतीय वायुसेना में भी कुछ सुखोई थर्टी एम के आई ऐसे हैं जो कि 20 वर्ष की सर्विस लगभग पूरी कर चुके हैं और ऐसे में ज़रूरत है उनमें इंजन को अपग्रेड करने की, और यही कारण है कि तकरीबन 100 के आसपास सुखोई थर्टी एम के आई जो है इन्हें नए इंजन का इंतज़ार है और जैसे ही ये नए इंजन मिलने शुरू होंगे उनकी कैपेबिलिटी कई गुना ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो अब बात कर लेते हैं AMCA मार्क टू के इंजन के बारे में, और निस्संदेह ये खबर का इंतजार हम सब काफ़ी लंबे समय से कर रहे हैं और हम सब ये जानना चाहते हैं कि आखिरकार इसकी जो फाइनल डेट है वो हमें देखने को कब मिलेगी। तो आपको पता ही है कि कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी के द्वारा ऑलरेडी जो एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है इसके लिए मंजूरी मिल चुकी है, लेकिन अभी तक defence research and development organisation के द्वारा जो इंजन डील है ये क्लियर नहीं की गई है। हम सब ये तो जानते हैं कि जो बातचीत है वो फाइनल स्टेजेस में है, लेकिन ये कब तक फाइनलाइज होगी इसकी कोई टाइमलाइन अभी तक सामने नहीं आई थी। लेकिन अब DRDO के अधिकारियों ने खुद इस चीज़ को कंफर्म कर दिया है कि 2025 की डेडलाइन रखी गई है, उसके पहले ही जो इंजन डील है वो फाइनलाइज होती दिखाई पड़ेगी और ये सुनिश्चित कर लिया जाएगा कि एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के लिए जो इंजन है वो किसके साथ मिलकर बनाए जाएंगे, क्योंकि Gas Turbine Research Establishment एक Original Equipment Manufacturer के साथ कोलैबोरेट करेगी और उसके आधार पे 110 किलोटन थ्रस्ट क्लास का जो इंजन है वो बनाया जाएगा। अब कंपेटिटर्स की बात करें तो तीन प्रमुख कंपेटिटर हैं इस क्षेत्र में जिनके बीच में प्रतिस्पर्धा चल रही है। पहला है जनरल इलेक्ट्रिक, जो कि ऑलरेडी F404 और F414 engine के साथ प्रोग्राम में ऑलरेडी बना हुआ है, और दूसरा कंपेटिटर है रोल्स रॉयस, जिसने अपना एडवांस इंजन ऑफर किया है, और तीसरा है सैफरान। सैफरान के चांसेस सबसे ज़्यादा हैं। उसके पीछे की वजह यह है कि सैफरान ऑलरेडी भारत के हेलीकॉप्टर इंजन प्रोग्राम में कोलैबोरेट कर रहा है। भारत में उसकी इंजन मैन्युफैक्चरिंग या एमआरओ जो फैसिलिटी है ये स्टैब्लिश की गई है। और सैफरान ने यह भी कहा है कि उनके इंजन के एक नहीं बल्कि तीन बेनिफिट हैं। सैफरान का कहना है कि हम भारत में इंडिजिनस इंजन को बनाने के लिए तैयार हैं। पहले ये माना जा रहा था कि ये इंजन एम एटी एट पर आधारित होगा, लेकिन अब फ्रॉम स्क्रैप ये नया इंजन बनाया जाएगा जिसमें हमें एडवांस कोर देखने को मिलेगी। और सैफरान ने कहा है कि वो एक दशक के अंतर्गत इसको प्रोडक्शन रेडी बना सकते हैं। सैफरान का ये भी कहना है कि भारत अगर चाहे तो ये जो इंजन हम बनाएंगे उसको तीन तरह से इस्तेमाल कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल, सैफरान ने कहा कि ये सेम डायमेंशन के होंगे जो आपको एफ फोर एन फोर का देखने का मिलता है, और ऐसे में अगर भारत चाहे तो इन इंजन को अपग्रेड के माध्यम से तेजस मार्क टू में भी इस्तेमाल कर सकेगा, यानी कि तेजस मार्क टू जो कि मॉडुलर इंजन बे के साथ आता है उसमें भी ये इंजन फिट हो सकते हैं। दूसरा तरीका यह है कि भारत अगर चाहे तो इनका इस्तेमाल एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के अलावा अपने जो राफेल फाइटर्स हैं उनमें भी कर सकता है। जी हाँ, सैफरान के हिसाब से डायमेंशन सेम होने वाली है और जो राफेल एम एटी एट है उनको आगे चल के अपग्रेड के माध्यम से इन नए इंजन में रिप्लेस किया जा सकता है। तो ये भारत के लिए एक बड़ा बेनिफिट होगा और AMCA में तो इनका इस्तेमाल होना ही होना है। हंड्रेड परसेंट टी ओ टी के साथ ये आई पी आर भी ऑफर कर रहे हैं और ये राफेल को as a flying test bed भी इस्तेमाल करने वाले हैं। कुछ ऐसा ही ऑफर रोल्स रॉयस की तरफ से आया है, लेकिन रोल्स रॉयस के ऑफर को फिलहाल कंसीडर नहीं किया जा रहा है। और जनरल इलेक्ट्रिक जो कि I P R और एक्सपोर्ट राइट को लेकर चुप्पी साधे बैठी है, उसके चांसेस भी काफ़ी कम लग रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करिए, नए चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।